हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपकी अच्छे से चल रही होगी। साथियों, कल BSSC के द्वारा नोटिस आया था जिसमें फॉर्म करेक्शन डेट को आगे बढ़ा दिया गया है और एक बार फिर से मौका दिया गया है जिन्होंने फॉर्म में दोबारा गलती कर दिया है उनको सुधार का मौका दिया गया है। तो आइए यहाँ पे क्या-क्या आप लोग सुधार कर सकते हैं और किन-किन गलतियों से आपको बचना है उन सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। अब जैसा कि देखेंगे तो यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं बिहार एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा click here to log in. यहाँ से आप अपने यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं। और डेट देखेंगे तो अब अठारह मार्च तक कर दिया गया है। लेकिन कुछ अभ्यर्थियों का पहले जो क्वेरी था कि चूँकि अब पासवर्ड जब आप भूल गए थे तो जब फॉरगेट करते थे तो केवल आपका ईमेल पे भेजा जाता था पासवर्ड, और कुछ अभ्यर्थी जो कि ईमेल भी भूल चुके थे तो उस कंडीशन में उनका ना पासवर्ड मिल रहा था और ना फॉर्म में सुधार कर रहे थे। तो उन सभी का रिक्वेस्ट था कि मोबाइल पे भी ये सेवा उपलब्ध कराई जाए। तो यहाँ पे एसएससी ने उसको भी शुरू कर दिया है। अब जैसे कि यहाँ पे फॉरगेट आप करेंगे तो फॉरगेट पासवर्ड के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिए। अब जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे आप लोग तो ओपन हो रहा है पेज, यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे क्या करना है कि आप जो अपने ईमेल आईडी फॉर्म में डाले हैं उसको यहाँ पे डाल दीजिए। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ, और यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन मिल जाएगा, सेंड ईमेल और एसएमएस। यानी कि अगर आप ईमेल करते हैं तो आपके ईमेल पे मैसेज जाएगा, मोबाइल पे नहीं जाएगा। अगर यहाँ पे करते हैं तो आपका एसएमएस मोबाइल पे जाएगा। ये ऐसे हम यहाँ पे क्लिक कर दिए और ये सारा डिटेल्स फिल कर देना है, ईमेल, मोबाइल और डेट ऑफ बर्थ, और ये कैप्चा इसमें डाल के सबमिट कीजिएगा तो आपके एसएमएस के द्वारा आपको पासवर्ड प्राप्त हो जाएगा। अब इसी तरीके से रजिस्ट्रेशन भी फॉरगेट कर सकते हैं। जैसे कि हम रजिस्ट्रेशन नंबर पर कर देते हैं तो यहाँ भी सेम उसी तरीके से आप जैसे करेंगे, यहाँ पे डालेंगे सारा डिटेल, डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा कोड और सबमिट करेंगे तो यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो हो जाएगा, उसको नोट डाउन कर सकते हैं। आइए, ये तो हो गया कि आप कैसे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को रिकवर करेंगे। आइए यहाँ पे देख लेते हैं कि किन किन पॉइंट में आप सुधार कर सकते हैं। जैसे कि अभ्यर्थी का नाम, इसमें केवल आप, आप जो ओनली स्पेलिंग एरर है उसको सुधार कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि राम को श्याम बना दीजिएगा, केवल इसमें स्पेलिंग सुधार कर सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पे माता पिता का नाम है, उसमें भी स्पेलिंग एरर है, उसको भी सुधार कर सकते हैं। कोटि में आप बिल्कुल सुधार कर सकते हैं, आप ई डब्ल्यू एस, सामान्य, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो भी है। उसके बाद से यहाँ पर प्रमाण पत्र की संख्या में भी सुधार कर सकते हैं आप, और उसका नंबर क्या है, डेट क्या है, सारा चीज़ चेंज कर सकते हैं। जन्म तिथि में केवल आप महीने और तारीख को चेंज कर सकते हैं, ईयर को चेंज नहीं कर सकते हैं। और सभी प्रकार के जो शैक्षणिक प्रमाण पत्र हैं उनका निर्गत तिथि और उनके प्रमाण पत्र संख्या को चेंज कर सकते हैं, एड्रेस को चेंज कर सकते हैं।
इतना चीज़ चेंज कर सकते हैं। अब दूसरा सवाल यहाँ पे कि जो अभ्यर्थी ऑलरेडी सुधार कर लिए हैं फिर भी उनका गलती हो गया है तो वो क्या क्या सुधार कर सकते हैं। देखिए, अगर आपका फिर से दोबारा गलती कर लिए हैं तो उनको फिर से मौका दिया गया है, लेकिन आप केवल और केवल डॉक्यूमेंट्स में सुधार कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट्स में भी केवल आप अपलोड कर सकते हैं। आप जब भी जाएंगे फॉर्म में तो वहाँ पे री अपलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं। लेकिन जो अगर आप फॉर्म में कोई गलती कर दी है दोबारा तो उसमें कोई चेंजेस नहीं कर पाएंगे, केवल और केवल डॉक्यूमेंट्स में कर पाएंगे। तो ध्यानपूर्वक आप लोग फॉर्म में करेक्शन करें, अभी काफ़ी आगे डेट है। और जो आपका पीडीएफ है, पीडीएफ को हमेशा कलर में अपलोड करना है, ब्लैक एंड वाइट में नहीं करना है। बहुत सारे अभ्यर्थी के कमेंट आ रहे थे कि हमने ब्लैक एंड वाइट में कर दिया है, तो पीडीएफ तो अपलोड करने का दोबारा ऑप्शन है, हालांकि एक ही बार है, बार बार आप उसको अपडेट नहीं कर सकते हैं। तो ये अपडेट है कि अगर आप दोबारा गलती करती हैं फॉर्म में तो केवल आप पीडीएफ में सुधार कर सकते हैं, बाकी कुछ में सुधार नहीं कर सकते हैं। तो आप लोग सोच समझ करके अपडेट कर लें अपना, जो भी क्वेरी है कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं नए अपडेट में, चैनल से जुड़ रहे हैं। धन्यवाद।